सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष चैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासिया, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुवेचार सी सहन करने वाला ही जानता है कि वो किस दर्द में हैं, दुन्या तो बस उसकी जोटी हसी देखती है जब कोई गुसे में आपके सामने बात करी, तो उसे खामोसी के साथ और गौर से सुनी, क्योंकि अक्सर गुसे में इंसान सच बोल देता है अगर कोई आपके रास्ते में गढ़धक हो दे तो परशान मत होना, ये वही लोग है जो आपको छलांग लगाना सिखाएंगी आज का पंचांग 6 सितंबर 2020 देर रवीवार आश्विन मास के क्रिश्न पक्ष के शतूर्थी तिथी साम साथ बचकर साथ मिलट तक रहेगी इसके उपरांद पंचमी तिथी प्रारम हो जाएगी अश्विनी नामक नक्षत्र सुब़ 5 बचकर 24 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद भर्ने नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थात दिन का सबसे असुपसम में साम 5 बचकर 2 मिलट से 6 बचकर 35 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थात दिन का सबसे सुपसम में दोपहर 12 बचे सी 12 बचकर 49 मिलट तक रहेगा आश्यंद्रम मेश राशी पर संशार करेगी और आश्योर्य सिह राशी पर रहेगी धनुरा से 6 सितंबर 2020 दिन रवीवार आपको रोमैंटिक पार्डनर अभी आपका ध्यान खुद पर आकरशित करना चाहता है रोमैंस के लिए समय निकाले अपने साचिदारी और रशनात्मक्ता के कारण काम में आपको इनाम मिलेगा आप कड़ी मेहनत कर रही हैं और दुश्री आपको नोटिस कर रही हैं तो वो आपका है अगर लोटका नहीं आया तो वो आपका कभी था ही नहीं अज आपकी प्रसिद्धी का चादू दिन भर चाया रहेगा आए दिन आपको अराम और मौश मस्ते का मौका मिल जाता है यह सब आपकी कड़ी मेहनत का ही फल है आज आप कह सकते हैं कि आपकी सबी काम ठीक से चल रही है क्योंकि आपने अपने काम को लेकर पहले से ही सही योशना बना रखी है आज कोई बड़ा आपको ऐसी सलाह दे सकता है जो जिन्दगी में आपकी काम आए आप सलाह के लिए किसी को ढून भी नहीं रही थी आज अब सराब पी कर वाहन ना चलाएं आपके लिए अच्छा रहेगा खुस्तके तो एल्कोहल ही ना पिए अगर किसी को उधार पैसा दे रहे हैं तो ना दें आपके लिए अच्छा रहेगा दब लाइफ की बात करते हैं आपके सितारे बता रहे हैं कि आपका लॉंग डिश्टेंज रिलेशन्शिप आपके लिए डिवाइन लव की तरह है जिसमें आपको पूरा आनदा रहा है इस खेल को रोमांचकारी और उश्याही बनाने के लिए अपनी कुटनीती और बुद्धी मता का प्रयोग करें ने रिस्ते में थोड़ा सोच समझ कर आगे बढ़ें आज का दिन उत्तेजक और रोमेंटिक है भौनात्मक सुख आपके प्रात्मिकता रहेगी और यह उन चीजों का मज़ा लेने का समय जो आपके पास है ववाहिक शुक कभी योग बन रहा है इसलिए अपने दिल की बात का एजहार कर दी हो सकता है कि फूलों का एक गुच्छा आचा आपका दिन बना दी करियर की बात करें तू आज अब कुछ खूफिय योशनाय बना सकती है जो भविश्य में काम आईगी अपनी रशनात मकता और संगर्ष भरे स्वभाव से आप किसी को भी असानी से प्रभावित कर शकती हैं अज पेश्वर कटनायों को भूल कर नए औशरों का फायदा उठाएं अज प्यार हवावों में हैं आपके सहकर्मी मित्र या अधिकार या आपको अन्य किसी चीज से अधिक खुश करेंगी अगर आप सिंगल हैं तो अब समय किसी खास से मिलने का क्योंकि अभी आपके दिलचस्पी प्यार लेने और देने में अधिक हैं मेहनत करें और उसके बाद मज़े करें जीवन को उसकी लंबाई से नहीं बलकी खुशियों से ना पें शेहत की बात करें तो आशा आपको मास पेशियों से सम्मंधित परशानी भी हो सकती है और इस परशानी को दूर करने के लिए आपको सतर्क रहना होगा और किसी भी समान को उठाने के लिए अलग-अलग पैतरे इस्तेमाल करने होंगे कोई भी ऐसी हरकत ना करें जिससे आपको उतको चोट पहुशा ले आज का उपाएं आज अब गरीबों को पैसों का दान करें शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका दें शुब हूँ